मित्रों नमस्कार। श्रद्धा वाकर हत्या मामला इन दिनों सुर्खियों में है। आफताब अमीन पूनावाला को लेकर कई बातों का खुलासा हो रहा है। जो बातें सामने आ रही हैं उनके मुताबिक इस विधर्मी का कई लड़कियों से संबंध था। यह इतना शातिर था कि डेटिंग ऐप बम्बल के जरिए कई लड़कियों के संपर्क में था यह हैबिचुएटेड विधर्मी। पुलिस की माने तो श्रद्धा और आफ्ताब की मुलाकात बम्बल डेटिंग ऐप पर हुई थी। श्रद्धा से रिलेशनशिप में रहने के बाद भी वह न सिर्फ बम्बल बल्कि कई और डेटिंग ऐप्स पर कई अन्य लड़कियों के संपर्क में था। दिल्ली पुलिस को शक है कि श्रद्धा की हत्या के वक्त भी आफ्ताब दूसरी लड़कियों के संपर्क में था। न्यूज़ चैनल टीवी नाइन भारतवर्ष की रिपोर्ट के हवाले से श्रद्धा वाकर हत्याकांड का आरोपी आफ्ताब पूनावाला एक बार फिर से डेटिंग ऐप पर सक्रिय था। इसी ऐप के जरिए वह एक और लड़की के संपर्क में था। बताया जा रहा है कि Vidharmi Aftab इस नई लड़की को भी अपने घर पर बुलाने ही वाला था कि श्रद्धा मर्डर का खुलासा हो गया। इससे आरोपित को अपना नया शिकार हाथ में आते आते रह गया। पुलिस अब उसका व्हाट्सएप चैट भी खंगाल रही है। पुलिस यह भी पता करने में लगी है कि श्रद्धा हत्या के बाद Vidharmi Aftab और किन किन लड़कियों से मिला था। पुलिस के मुताबिक विधर्मी ने बताया कि 18 मई से एक सप्ताह पहले ही उसने श्रद्धा को मारने की प्लानिंग कर ली थी। दूसरी तरफ श्रद्धा वाकर इन सब बातों से अनजान थी। हत्या से एक सप्ताह पूर्व श्रद्धा ने एक खुद ही इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर पोस्ट की थी जिसमें वह एक किताब पढ़ते हुए दिख रही है। हत्या से 10 दिन पूर्व श्रद्धा ने एक इंस्टाग्राम रील भी पोस्ट किया था जिसमें वह ऋषिकेश में गंगा नदी के किनारे बैठी हुई देखी जा सकती है। मित्रों, आप देख रहे होंगे कि इस तरह के जघन्य अपराध की बाढ़ सी आ गई है और इसमें टारगेट में केवल हिंदू लड़कियां ही आ रही हैं। ऐसा खूब सुनने व देखने में आ रहा है कि हिंदू लड़कियों को टारगेट किया जा रहा है, लेकिन हिंदुओं के बारे में क्या कहा जाए, वो इस तरह की घटनाओं को देखकर चुप रहने के आदी से हो गए हैं। दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि इस तरह के विधर्मियों द्वारा कांड किए जाने पर इस तरह की घटनाओं की बाढ़ सी आ गई है। अब देखिए, अभी श्रद्धा कांड का खुलासा हुआ ही था कि इसी बीच लखनऊ में एक विधर्मी जिसका नाम सुफियान है, उसने निधि नाम की लड़की को चार मंजिले छत पर से फेंक कर मारने का आरोप उस पर लग रहा है। इस मामले पर भी पुलिस हाँफती दिख रही है। तो मित्रों, हमारा बस यही कहना है कि हिंदू गार्जियंस अपने बच्चों को जागरूक व सांस्कारिक बनाएं। इस तरह के विधर्मी जो वहशी दरिंदे हैं, तत्काल ही पुलिस को इनके बारे में बताएं, नहीं तो हमें ऐसा लगता है कि हिंदू लड़कियों की टारगेट किलिंग चल रही है। क्या आपको लगता है कि इस तरह की घटनाएं टारगेट किलिंग के तहत की जा रही है और किसी साजिश के तहत की जा रही है? अगर हाँ तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि क्या यह मामला प्रायोजित है। अगर आपको लगता है कि इस अनोखी जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। नमस्कार, जय हिंद।